Hi friends, ये मेरा नाइन्थ वीडियो है इस बुक से रिलेटेड। इस बुक को लिखा गया है जाने माने ऑथर BRIAN TRACY Sir द्वारा, जिनको sales गुरु भी कहा जाता है। अगर आप इस बुक से रिलेटेड मेरे अदर एट वीडियोस देखना चाहते हैं तो उनका लिंक मैंने जो है डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, आप वहां से देख सकते हैं। तो आज का जो हमारा टॉपिक है कि जितनी बड़ी हमारी प्रॉब्लम को सॉल्व करने की हमारी कैपेबिलिटी होगी, क्षमता होगी, उतनी बड़ी हमारी सक्सेस होगी। तो nine step method BRIAN TRACY Sir द्वारा हमें बताया जा रहा है, जिसको हम यूज़ करके, ये प्रूवन मेथड है, हम अपनी लाइफ की समस्याओं को सॉल्व कर सकते हैं, उनका समाधान निकाल सकते हैं। हमारी क्वालिटी ऑफ जो थिंकिंग होती है वो क्वालिटी ऑफ लाइफ डिसाइड करती है। हम जिन संकल्पों को बार-बार दोहराते हैं, हम वैसी स्थिति का जीवन में निर्माण करते हैं। आप इसको कह सकते हो इंग्लिश में, you become what you think about most of the time. जीवन में समस्याएं आती हैं, ये चलती हैं, ये चाहे आपकी फ़िज़िकल प्रॉब्लम्स हो सकती हैं, फाइनेंशियल हो सकती हैं, फैमिली प्रॉब्लम्स हो सकती हैं, बिजनेस एंड पॉलिटिकल प्रॉब्लम्स हो सकती हैं। जब हमारी प्रॉब्लम्स आती हैं लाइफ में तो उस दौरान हमारी ट्रू पर्सनैलिटी और करेक्टर की क्या स्ट्रेंथ है उसका पता चलता है। टेंडेंसी क्या होती है लोगों की कि प्रॉब्लम्स आने पर लोग गुस्सा कर जाते हैं ज़्यादा, देन किसी को ब्लेम करना शुरू कर देते हैं। तो उससे क्या होता है, हमारी टोटल एनर्जी वेस्ट होती है, प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होती है। तो हमने करना क्या है, एक तो हमने उस दौरान शांत रहना है, काम रहना है और हमने सोल्यूशन के ऊपर वर्क करना है। इसकी एग्जांपल है, जब किसी का एक्सीडेंट हो जाता है तो हम उस पर्सन को फटाफट डॉक्टर तक पहुंचाने की कोशिश करते हैं, ना कि हम ये देखते हैं किसने किया, कैसे हुआ। हम डॉक्टर तक पहुंचाते हैं सो दैट उसको पहले ट्रीटमेंट मिले। तो सेम वैसे है, टॉप पीपल जो होते हैं अपने फील्ड के, उनके अंदर ये क्वालिटी होती है, प्रॉब्लम आने पर एक तो वो शांत रहते हैं, दूसरा वो सोल्यूशन के ऊपर वर्क करते हैं। गुड न्यूज़ ये है कि जब हमारा माइंड सोल्यूशन के ऊपर वर्क करता है, जब हम अपने माइंड को सोल्यूशन के लिए ट्रेंड करते हैं, तो वो सोल्यूशन ओरिएंटेड हो जाता है। माइंड जो है फिर सोल्यूशन के ऊपर ही फोकस करता है। नाइन स्टेप मेथड को जानते हैं, ये हमें कैसे हेल्प करता है प्रॉब्लम को सॉल्व करने में। तो नंबर वन जो स्टेप है वो है take the time to define the problem clearly. आप थोड़ा टाइम लीजिए, आप पहले डिसाइड कीजिए आपकी एक्चुअल प्रॉब्लम है क्या। जैसे मेडिसन के अंदर, मेडिकल साइंस के अंदर कहा जाता है, जब हम डॉक्टर के पास जाते हैं तो डॉक्टर पहले डायग्नोज करता है, मतलब ये जानने की कोशिश करता है कि हमारी एक्चुअल प्रॉब्लम है क्या। तो सेम हमने वैसे करना है, पहले ये डिसाइड करें हमारी प्रॉब्लम है क्या। देन सेकंड स्टेप है, हम ये कह पूछ सकते हैं, ask is it really a problem, क्या ये वाकई में प्रॉब्लम है। कई बार हमारी थिंकिंग गलत होने की वजह से हमें वो लगता है वो प्रॉब्लम है, लेकिन एक्चुअल में वो प्रॉब्लम होती नहीं है। कई बार हो सकता है वो हमारे लिए अच्छी अपॉर्चुनिटी हो। देन तीसरा स्टेप आता है what else is the problem. BRIAN TRACY Sir कहते हैं, जैसे मैं कई बार ऑर्गेनाइजेशन में विजिट करता हूँ तो मैं पूछता हूँ व्हाट इज़ द प्रॉब्लम।
तो आंसर आता है our sales are too low, हमारी sales बड़ी कम है। मैं फिर पूछता हूँ प्रॉब्लम क्या है, what else is the problem? तो फिर वो कहते हैं our competitors sales are too high, हमारी कंपटीटर जो है उसकी sales बहुत हाई है। तो अब कहते हैं यहाँ पर आप डिफरेंस नोट कीजिए, जब आपकी sales कम है तो उसका मतलब हुआ कि आपको sales बढ़ाने वाली एक्टिविटीज़ ज़्यादा करना पड़ेंगी, एडवर्टाइजमेंट प्रमोशन करना पड़ेगी। अगर वो कहते हैं कि हमारे कंपटीटर की सेल बहुत ज़्यादा हाई है तो इसका मतलब हुआ कि हमें हो सकता है अपने प्रोडक्ट के अंदर इम्प्रूवमेंट करना पड़े, हमें अपनी सर्विस को ठीक करना पड़े, हो सकता है हमें अपने प्राइस जो है वो कम करना पड़े। तो इस तरीके से हम ये स्टेप ले सकते हैं। देन फोर्थ आता है ask how did this problem occur, ये प्रॉब्लम हुई कैसे, उसकी जड़ तक जाना ज़रूरी है, तो आप ये अपने आप से पूछिए। देन फिफ्थ स्टेप में हम कर सकते हैं ask what are all the possible solution, जो हमारी समस्या है उससे रिलेटेड क्या पॉसिबल सॉल्यूशंस हमारे पास हैं, हम उसको लिख लें तो ज़्यादा अच्छा है। देन सिक्स स्टेप है ask what is the best solution at this time. अभी करंट राइट नो जितने भी हमारे पास सोल्यूशन अवेलेबल हैं उसमें से सबसे बेस्ट सोल्यूशन क्या है, हम उसको ऑप्ट करें। पहले हमने प्रॉब्लम को आइडेंटिफाई किया, फिर हमने सोल्यूशन को ढूंढा और जो इमीडिएटली किया जा सकता है हमने उसको किया। सेवन स्टेप आता है मेक अ डिसीजन। जब आपने सोल्यूशन आइडेंटिफाई कर लिया देन स्टेप आता है कोर्स ऑफ एक्शन, हमने एक्शन लेना है। Nothing happens until we take the action, हमने एक्शन लेना है। देन एट्थ स्टेप आता है असाइन रिस्पॉन्सिबिलिटी, कि इस एक्शन को लेगा कौन, वो रिस्पॉन्सिबिलिटी डिसाइड करना भी ज़रूरी है। देन नाइन्थ स्टेप आता है set a measure for the decision. जो आपने डिसीजन लिया, जो सोल्यूशन के ऊपर आप वर्क कर रहे हो, तो उसकी मेजरमेंट भी करनी है, क्या उसमें प्रोग्रेस हो रही है। Finally friend, Brian Tracy sir कहते हैं कि जीवन में समस्याओं का होना भी ज़रूरी है। अगर हमने ज़िंदगी में कामयाब होना है तो समस्याएं ज़रूरी हैं। जितने भी बड़े-बड़े सक्सेसफुल ग्रेट लोगों के बारे में अगर हम पढ़ें तो हमें ये चीज़ मिलेगी कि उनके जीवन में भी बहुत सारी समस्याएं थी। आपने फ्रेंड अपना वैल्यूएबल टाइम निकाला, मेरा इस वीडियो देखा। अगर आप वाकई में इस तरह के एजुकेशनल कंटेंट को लाइक करते हो तो मेरा चैनल जो है आपके लिए बड़ा फ्रूटफुल हो सकता है। अगर आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा, आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, मेरे वीडियो को लाइक कर सकते हैं। Thanks for.